हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel I S Ansari में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं UP SCHOLARSHIP 2019-20 शैक्षिक सन से संबंधित एक महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको मालूम होगा, काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स के साथ में यहाँ पर प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। उनके छात्रवृत्ति फॉर्म के स्टेटस में बेवजह स्टूडेंट्स को परेशान करके उनके स्टेटस को बार बार SUSPECT किया जा रहा है। कई बार ऐसा भी देखने के लिए मिल रहा है कि एनआईसी की तरफ से उनका जो स्टेटस है कई बार सही भी हो जाता है और फिर कुछ ही देर बाद उसे SUSPECT कर दिया जाता है, जिस वजह से छात्र काफ़ी ज़्यादा असमंजस में है और काफ़ी ज़्यादा स्थिति गंभीर होती जा रही है। लाखों स्टूडेंट्स के लिए छात्रवृत्ति का यहाँ पर सवाल है, बट एनआईसी अभी तक अपने सर्वर को ठीक से अपडेट नहीं कर पाई है, जिस वजह से छात्र काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। इसके साथ ही एक नई बड़ी समस्या ये आ रही है कि कुछ स्टूडेंट्स के फॉर्म डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर कमेटी यानी कि डिस्ट्रिक्ट स्कॉलरशिप कमेटी से VERIFY हो चुके हैं। उन स्टूडेंट्स के फॉर्म में भी कई बार यहाँ पर प्रॉब्लम्स ये आ रही है कि उनका जो स्क्रूटनी रिजल्ट है उसे SUSPECT किया जा रहा है, जिस वजह से वो छात्र भी परेशान हो रहे हैं जिनके छात्रवृत्ति फॉर्म डिस्ट्रिक्ट स्कॉलरशिप कमेटी से VERIFY हो चुके हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, क्योंकि आपको हमारे चैनल पर छात्रवृत्ति से संबंधित सभी जानकारी लगातार दी जाती है। और दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ स्क्रीन पर देख भी सकते हैं, ये जो फॉर्म है यहाँ पर ये 26 दिसंबर 2019 यानी कि 26 दिसंबर को डिस्ट्रिक्ट स्कॉलरशिप कमेटी की तरफ से VERIFY हो चुका है। बट उसके जस्ट बाद यहाँ पर एक प्रॉब्लम क्रिएट हो चुकी है, जो कि आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर जो स्क्रूटनी रिजल्ट है वो SUSPECT कर दिया गया है। रीज़न यहाँ पर बताया जा रहा है कि आपका जो कॉलेज या जो इंस्टीट्यूट है वो हायर एजुकेशन ऑफिसर की तरफ से VERIFY नहीं किया गया। ये एक फॉर्म में नहीं है, ये हज़ारों स्टूडेंट्स के सामने प्रॉब्लम्स है। ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जिनका फॉर्म अभी डिस्ट्रिक्ट स्कॉलरशिप कमेटी से VERIFY नहीं हुआ है। तो दोस्तों, यहाँ पर इसी टाइप से और भी कई सारी प्रॉब्लम्स आपके सामने हो सकती हैं और आप अपने फॉर्म को निश्चित रूप से लगातार चेक करते रहें। कहीं ना कहीं कई बार ये जो प्रॉब्लम्स ये आ जाती हैं, कुछ स्टूडेंट्स इसके बारे में ध्यान नहीं देते हैं। तो ऐसे में यदि आपका फॉर्म डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर कमेटी या डिस्ट्रिक्ट स्कॉलरशिप कमेटी से VERIFY हो गया है, तब भी आप अपने फॉर्म को चेक करते रहें। और दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वाली जो प्रॉब्लम है जिन स्टूडेंट्स के सामने institution not verified by DIOS higher education officer, ये जो SUSPECT बता रहा है, ये आपकी जो प्रॉब्लम है निश्चित रूप से सही हो जाएगी। आप इसके लिए परेशान ना हो। यदि आपके फॉर्म में और कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप अपने कॉलेज के माध्यम से अपने जिला समाज कल्याण अधिकारी को उसके लिए एप्लीकेशन दे दें, ताकि आपके फॉर्म में जो भी सस्पेक्शन है वो दूर हो सके। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपकी जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे एक लाइक जरूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो UP SCHOLARSHIP से संबंधित और भी जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। Thank you so much for watching this video.